हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें Study IQ IAS हिंदी नमस्कार, क्यूक निश प्रोग्राम में आपका स्वागत है टॉपिक है प्रवासी भारती दीवस सम्मेलन में गुयाना होगा मुख्याती थी दक्षिन अमेरिकी देश गुयाना को 2023 में होने वाले 17 प्रवासी भारती दीवस सम्मेलन के मुख्य अतीथी के दोर पर चुना गया है इस सम्मेलन में गुयाना के राश्टपती डॉक्टर मुहम्मद इर्फान अली शिर्कत करेंगे प्रवासी भारती दिवस सम्मेलन 2023 में 8-10 जनवरी तक मत्यप्रदेश के इन दौर में आयोजित होगा तरह हमें प्रवासी भारती दिवस सम्मेलन की थीम है डायोस्पोरा अमरित काल में भारत की प्रगती के लिए विश्वसनिय भागिदार यह सम्मेलन भारत सरकार के साथ प्रवासी भारती समुदाय के जुडाओ को मजबूत करने और उन्हें उनकी जरों से फिर से जोडने के लिए आयोजित किया जाता है इसका आयोजन विदेश मुंत्राले द्वारा हर दो साल में एक बार किया जाता है इसके लिए 9 जनवरी का दिन इसलिए चुना गया क्योंकि इसी दिन 1915 में महात्मा गांधी दक्षिन अफ्रीका से भारत लोटे थे भारत के विकास में प्रवासी भारतिय समुदाय के योगदान को चिन्हित करने के लिए 2003 में पहला प्रवासी भारतिय दिवस सम्मेलन आयोजित किया गया लेकिन 2015 में इसमें संशोधन कर इसे दो साल में एक बार मनाने का निर्ने लिया गया उससे पहले यह प्रतिवर्स आयोजित होता था यह समेलन भारतिय डायस्पोरा के मुद्दों और चिंताओं पर चर्चा करने और उन व्यक्तियों को सम्मानित करने के लिए एक मंच प्रदान करता है जिन्होंने विभिन क्षित्रों में असाधारन योगदान दिया है इसी के साथ औस्टेलिया की संसत सदस्य जानेटा मसकारे इनहास युवा प्रवासी भारतिय दिवस के लिए विशिष्ट अतीथी होंगी युवा प्रवासी भारतिय दिवस 8 जनवरी को प्रवासी भारतिय दिवस सम्मेलन की हिस्से के रूप में आयोजित किया जाता है